Hello students, welcome back to Google Chemistry. आज हम बात करने वाले हैं कुछ numerical कॉन्सेप्ट पर, जहां पर हम बात करेंगे कि displacement एंड डिस्टेंस पर सवाल कैसे बने हैं आज तक। कुछ उसका बेसिक फिनोमिना आपको समझाऊंगा, कुछ बेसिक मेथड आपको बताऊंगा, और उससे पहले एक छोटा सा शॉर्ट टॉपिक आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। ऑलरेडी मैंने पढ़ाया है, फिर से वंस अगेन आप स्टडी कर सकते हैं। frame of reference का मतलब क्या होता है, यहाँ से अपने कहानी को, यहाँ से अपने टॉपिक को आज को स्टार्ट करते हैं। तो frame of reference क्या है, यहाँ से अपने टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले जान लीजिए ये frame of reference करता क्या है, क्योंकि ये motion इन 1D का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसको पढ़ना आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट प्रॉबेबल है। ध्यान से समझिएगा, क्योंकि motion इन स्ट्रेट लाइन का मेरे नज़रिए से और पूरे एनसीईआरटी के टॉपिक के हिसाब से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है frame of reference, जिसको समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ये frame of reference क्या होता है, बस ध्यान से समझना। मैंने मैथमेटिकली आपको समझाया था कि किसी पॉइंट को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं, किसी पॉइंट को लोकेट करते हैं, तो हम क्या यूज़ करते हैं, कोऑर्डिनेट का यूज़ करते हैं, X axis, Y axis and Z axis. जैसा पॉइंट होता है वैसे कोऑर्डिनेट पर हम पॉइंट को सिचुएट कर देते हैं। I hope math में आप इतना तो ज़रूर अच्छे से पढ़े होंगे कि पॉइंट को लोकेट कैसे करते हैं, ठीक है ना। सेम वही चीज़ है, आप किसी लोकेशन को ऐसा इमेजिन कर लो कि वो कोई पॉइंट है। हम जैसे बात करें किसी आगरा के ताजमहल की, तो वो एक प्लेस है ना, उसको एज अ पॉइंट ट्रीट करो और उसको पॉइंट मानकर मैथमेटिकली क्या करो, आप उसको रिप्रेजेंट कर दो कोऑर्डिनेट्स के बीच में। अब ध्यान से सुनना, ये frame of reference क्या करता है, this is a set of coordinate, this is a set of coordinate which we find, which we find. अब क्या फाइंड करता है, बड़े ध्यान से समझना, यही इसकी खूबी है। पोजीशन एंड velocity क्या है, दो टर्म ध्यान देखना, position and velocity in particular time. मतलब ये जो पूरा frame of reference है, ये जो पूरा सिस्टम है, ये करता क्या है, किसी भी इंस्टेंट पर, किसी भी पर्टिकुलर टाइम पर बॉडी का या फिर किसी पार्टिकल का या फिर किसी पॉइंट का क्या बताता है, position and velocity in exact, मतलब बिल्कुल एग्जैक्टली बताता है कि कोई बॉडी है कहाँ पर, उसका पोजीशन को बता देता है, उसके टाइम को बताता है। तो ध्यान से समझो ये है क्या, ऐसे समझ लो। अब इसको व्यवहारिक भाषा में समझो, जैसे आप ऐसे इमेजिन कर लो, ये हमने बनाया है y axis, x axis and z axis, ठीक है, ये तीन एक्सिस है। ऐसा इमेजिन कर लो, मुझे जिस भी पॉइंट को रिप्रेजेंट करना है, मैं मान ले रहा हूँ कोई unknown point P, this is x comma y comma z, कोई भी ये पॉइंट है। तो ध्यान से समझना, हमने कोई भी एक अननोन पॉइंट ले लिया, इस पॉइंट के बारे में ये क्या करेगा, दो चीज़ बताएगा। कौन, ये frame of reference दो बातों को बताता है, एक तो पोजीशन या फिर velocity, ये अलग अलग है, इसको आप ध्यान से समझना। अगर आप पोजीशन के बारे में बात करोगे तो velocity के बारे में बात नहीं करोगे, और अगर velocity के बारे में बात करोगे तो पोजीशन के बारे में बात नहीं करोगे। इन दोनों में से कोई एक, और साथ ही साथ इसके साथ साथ क्या, टाइम।
इस दो चीज़ का ये कंप्लीट क्या होता है, सिस्टम होता है, कंप्लीट निकाय होता है। ये ऐसा सेट ऑफ कोऑर्डिनेट होता है which we find through a body where he place या फिर its position and its velocity in particular time. बस कंप्लीटली हमें यही जानना है किसी इंस्टेंट पर बॉडी है कहाँ पर, कैसे जाने, तो frame of reference की सहायता से। ठीक है, समझोगे कैसे, एक जनरल पॉइंट को आप लोकेट कर दो और इस पॉइंट के बारे में जानना है ना, इस पूरे अर्थ के किसी भी पॉइंट पर आपको जानना है, इस पूरे वर्ल्ड के, इस यूनिवर्स के किसी भी पॉइंट को आप जानना है कि वो है कहाँ पर, उस पॉइंट के बारे में आपको कौन बता सकता है, ये सेट ऑफ कोऑर्डिनेट या फिर ये frame of reference आपको बिल्कुल एग्जैक्टली बता सकता है। और वो भी क्या, जैसे जैसे आप टाइम का डिमांड करो वैसे वैसे ये सिस्टम आपको गिवन करेगा उस बॉडी के बारे में। अगर बॉडी स्थिर है, स्टैटिक पोजीशन पर है तो स्थिर अवस्था को बताएगा, अगर बॉडी मूवेबल पोजीशन पर है या फिर motion में है तो वो उसके motion को बताएगा। सिंपल सी बात है। अब ये हमारा बेसिक फंडामेंटल था, ये बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन था। अब हम इसके बाद कंटिन्यू करते हैं डिस्टेंस और displacement पर बेसिक कुछ सवालों पर, और जिसका कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। फैक्चुअल मैंने सब कुछ बताया है, कुछ सवालों के साथ आपके कंसेप्ट को हम क्या करते हैं, बिल्कुल क्लियर कर देते हैं, जिससे सवालों में आप फंसो मत, ठीक है ना। एक एकदम सिंपल से सवालों से स्टार्ट करेंगे, यहीं से हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एकदम बेसिक टाइप का। मान लो आप कोई क्वेश्चन देख रहे हो, उसमें कुछ ग्राफिकल व्यू के थ्रू दिया है। देखिए फिगर ऐसा है, मान लो कोई बॉडी है, here is point A, here is point B, here point C and here point D, ठीक है ना। ये गिवन है आपका 10 मीटर, ये है आपका 5 metre and this is 11 metre. बस ध्यान से समझ लेना, कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपल है, हमें कुछ नहीं करना है। अब अगर मैं यहाँ से आपसे इन जनरल पूछूं कि फाइंड डिस्टेंस बिटवीन AC, मैंने डिस्टेंस पूछा है किसका, AC के बीच। ध्यान से देखो, AC के बीच डिस्टेंस क्या होगा, और आपने पता था, आपने क्या पढ़ा है कि लेंथ ऑफ क्या है, लेंथ ऑफ पाथ या फिर रियल पाथ लेंथ, सिंपली वही चीज़। तो ये क्या है, आप ध्यान से देखो, तो ये 10 मीटर है and 5 metre. Point A से लेके पॉइंट सी के बीच का डिस्टेंस कितना है, 10 मीटर एंड प्लस 5 मीटर। तो आपका जवाब हो जाएगा कितना, 10 प्लस 5 is equal to 15, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल सा। अगर मैं इसी पर बात करूं displacement की, बिल्कुल क्लियर समझना, डिस्टेंस आप समझ लिए, displacement की बात कर लेता हूं बिटवीन ए एंड डी। तो displacement की अब मैं बात कर रहा हूं, displacement किसके बीच, ए डी के बीच, ए एंड डी के बीच। अब यहाँ पे आपको अपने दिमाग में क्या क्लिक कराना है कि हम displacement की बात कर रहे हैं ना, तो हमारे दिमाग में आना चाहिए शॉर्टेस्ट डिस्टेंस और साथ ही साथ दो पॉइंट याद आना चाहिए। चलो आ जाओ सामने देखो, ये है पॉइंट ए इनिशियल पॉइंट और here is point D final point. तो इसका हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है, तो आपका ए से लेके डी का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा, 10 प्लस 5 प्लस 11, यही होगा ना, यही आपका displacement हो जाएगा, 10 एंड प्लस 5 एंड प्लस 11।
ये बिल्कुल सिंपल सा था, बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन, सिंपल सवाल। क्लियर यहाँ तक? तो इसका वैल्यूज़ क्या हो जाएगा, 10 5 15 एंड 15 एंड 11 26, ये आपका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो इसी में थोड़ा सा ट्विस्ट करते हैं सवालों में। देखो मैंने आपको बताया था ना कि when body continuously moves in straight path then always and always distance and displacement is also equal। मतलब अगर बॉडी लगातार कंटिन्यूअसली स्ट्रेट पाथ पर चल रही है तो वहां पर डिस्टेंस एंड displacement सेम होता है। इसीलिए मैंने इस सवाल को आया है, ध्यान से देखो उठाया है। अगर मैं ए बी के बीच बात कर रहा हूँ, ए बी के बीच, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, 10 मीटर। और अगर यहीं पर मैं displacement की बात करूँ तो ए और बी के बीच डिस्टेंस एंड displacement सेम होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ बिटवीन ए बी, तो ए बी का डिस्टेंस क्या होगा, 10 मीटर। और ध्यान से देखो यहीं पर displacement की बात करूं तो ए बी के बीच का displacement भी 10 मीटर है, तो ये आपका displacement भी 10 मीटर है। ये कैसे पहचाने, ये ट्रिक है, ये तरीका है, सवालों को समझने का तरीका है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब ज़रा सा यहीं पर एक ट्विस्टेड सवाल बनाते हैं जहां पे आपको डिफरेंस दिखाई दे। मैं आपसे कहूँगा कि कोई बॉडी है, अब ज़रा ध्यान से देखना इसी सेम फिगर को, एक सवालों में सब कुछ स्टडी करते हुए आगे हमें चलना है। अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आप मुझे बताओ, देखो बॉडी किस प्रोसेस के थ्रू गई है, ध्यान से समझना। ए से बॉडी गई बी पर, ए से बॉडी गई बी पर, बी से गया सी पर, एंड सी से गया डी पर, एंड डी से वापस आ गया कहाँ पर, सी पर। यहाँ पर आपको डिस्टेंस बताना है और यहीं पर आपको displacement भी बताना है। ध्यान से समझो, ये सवालों में ऐसे ही लिखा रहता है, डायरेक्टली आपसे कह देगा A B C D C के बीच डिस्टेंस एंड displacement बताइए, ये वही सेम चीज़ है। और इस लास्ट कंसेप्ट के थ्रू आप सवालों को बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। मैंने क्या लिखा है, कोई बॉडी है, ए से बी पर गई, बी से सी पर गई, सी से डी पर गई और वो वापस आ गई डी से अगेन सी पर। तो इस प्रोसेस के दौरान, इस रास्ते के दौरान, इस पथ के दौरान आपको क्या बताना है, displacement एंड डिस्टेंस को फाइंड आउट करना है। चलो आ जाओ, बिल्कुल ध्यान से समझते हैं। मैंने आपको बताया था डिस्टेंस क्या होता है, रियल पाथ लेंथ। डिस्टेंस क्या होता है, रियल पाथ लेंथ, बॉडी गई कहाँ पर है। अब जरा इन्हीं को सबको जोड़ दो। ए से बी का डिस्टेंस क्या होगा, 10 मीटर। उसी प्रोसेस को ध्यान से देखो, ए से बी गई ना बॉडी, तो हम पहले डिस्टेंस के बारे में बात कर रहे हैं, डिस्टेंस के बारे में, तो 10 मीटर, क्यों, ए से बी के लिए 10 मीटर। अब आगे चलो बी से सी, तो बी से सी में बॉडी कितना चली है, 5 मीटर, ठीक है। अब उसके बाद सी से डी है, तो सी से डी में बॉडी कितना चली है, 11 मीटर। और आगे देखो डी से सी, फिर ये बॉडी फिर पीछे आई है, पीछे मतलब ये वापस आया है, इसका motion कैसा है, ए से बी, बी से सी, सी से डी, और यहाँ पे बॉडी ने फिर से वापस लिया यहाँ तक। ये समझ रहे हैं, ये आपका रियल पाथ है, मतलब जो बॉडी चली है, जो क्वेश्चन में आपसे पूछा है, बॉडी ने कुछ ऐसा motion किया है। तो अब चलो देख लो, डी से सी का डिस्टेंस फिर क्या है, वापस ये उतना ही तो होगा जितना कि गिवन है सवालों में।
अब ज़रा ध्यान से देखो, यहाँ पर मैंने कुछ डिफरेंट कंसेप्ट या कुछ मैंने नया यूज़ किया नहीं यूज़ किया ना, जो पाथ लेंथ चला है बॉडी बस उसी को सिंपली जोड़ते जाओ, this is distance. तो इसको ऐड कर दो, 11 and 11 22 and 5 27 and 10 37। तो इसका कंप्लीट आंसर क्या हो जाएगा, 37 मीटर, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब जरा हम इसी प्रोसेस के दौरान displacement की बात करें तो displacement पे बस दो बात आपको याद आना चाहिए, इनिशियल पॉइंट कहाँ है और फाइनल पॉइंट कहाँ है, उसी के बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो जरा देखो, इनिशियल पॉइंट बॉडी चली कहाँ से थी, बॉडी चली है ए से, और बॉडी रुकी कहाँ पर है, बॉडी रुकी है सी पर। सवाल को ध्यान से देखो, बॉडी ए से चलना शुरू की और बॉडी सी पर रुक गई, तो यही आपका सवाल का मेन कॉन्सेप्ट था। आंसर निकाल लो, ए से लेके सी के बीच का मिनिमम डिस्टेंस क्या होगा, ए से लेके सी के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा, आपको फिगर में बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, इसका जवाब हो जाएगा ए से लेके सी का डिस्टेंस जो भी होगा, यही तो इसका शॉर्टेस्ट पाथ है। तो यहाँ पर displacement की बात करें तो ये आंसर आपका क्या हो जाएगा, सवाल में जैसा गिवन है बस वही आपको ऐड कर देना है, 10 and plus 5 this is answer. क्यों, स्टार्टिंग डिस्टेंस 10 एंड बाद की डिस्टेंस 5, ये मिनिमम डिस्टेंस कितनी है 15 मीटर, तो यही आपका मेन आंसर हो जाएगा। displacement हो जाएगा 15 मीटर, डिस्टेंस हो जाएगा 37 मीटर। और ये बात ऑलवेज याद रखना कि बॉडी का displacement कम ज़्यादा हो सकता है, मैंने ये भी पढ़ाया है, displacement आपका कम ज़्यादा या जीरो हो सकता है, लेकिन डिस्टेंस कभी जीरो नहीं हो सकती, क्योंकि डिस्टेंस का मतलब बस यही होता है कि बॉडी चली कितना है, नहीं मैटर करता कि वो वापस आया कि दोबारा गया, कहाँ गया, नो मैटर, बट बॉडी ये मायने रखती है कि उसने चला कितना है। तो इस रीज़न से डिस्टेंस ऑलवेज पॉजिटिव हो सकता है या फिर वो ज़ीरो हो सकता है, लेकिन निगेटिव कभी नहीं हो सकता। बट displacement को ध्यान से देखो, displacement आपका पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, वो कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो displacement के लिए सारी पॉसिबिलिटीज़ है। ये सवाल क्लियर। अब जरा सा आओ दूसरा इसका सबसे बेस्ट सवाल, और इस बात को रिमेंबर रखना, इस बात को रिमेंबर रखना कि motion इन 1D पर डिस्टेंस एंड displacement पर इससे आसान सवाल ना आज तक पूछे गए हैं और ना ही इससे टफ क्वेश्चन कभी बन सकते हैं। दोनों चीज़ ध्यान से समझ लो, ठीक है। ये आपके पहले टाइप का सवाल हो गया, और इसके बाद जो सेकंड टाइप और बताने वाला हूँ, ये बिल्कुल लास्ट टाइप का सवाल है, इस डिस्टेंस एंड displacement पर बेस्ड, ठीक है। चलो इस कहानी को समझते हैं। ये सेकंड टाइप का सवाल है, टाइप सेकंड, और यहाँ पे प्रैक्टिस के साथ समझते चलेंगे। दो तीन टाइप का सवाल आपको समझाता हूँ, देखो ध्यान से समझो। अगर कोई बॉडी ग्राफिकल वे में गिवन है, मतलब कोई बॉडी मूव कर रही है इन ग्राफिकल वे या फिर किसी कर्व के थ्रू मूव कर रही है, कर्व का मतलब होता है वक्र, किसी बॉडी का कर्व अगर गिवन है तो इसमें कैसे निकालते हैं, कैसे आज तक इस पर बेस्ड सवाल बने हैं, कुछ एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ, ठीक है।
जैसा कि मान लो हमारा एक सर्कल है, सर्कल भी हमारा क्या होता है, एक प्रकार का कर्व होता है। ध्यान से समझो, यही मेरा मेन कंसेप्ट है क्योंकि इस पर बेस्ड इसी पर सबसे अच्छे सवाल आए हैं। और यहाँ पर मैं कुछ बातें भी आपको सिखाना चाहता हूँ। तो अगर कोई बॉडी सर्कल पर मूव कर रही है, ठीक, मान ले रहे हैं पॉइंट ए, यहाँ है पॉइंट ए और यहाँ है आपका पॉइंट बी, ठीक है, और इसको हम ज्वाइन कर दे रहे हैं बिल्कुल क्लियरली, जिससे ये लगे क्या, देखिए ये 90 डिग्री है, फिगर में बिल्कुल क्लियर ये दिखना चाहिए, ठीक। ए से बी पर बॉडी मूव करे कुछ इस तरीके से, here is point A and here point B, ठीक। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या, इस बॉडी के motion को ध्यान से देखो तो बॉडी चली कहाँ से है, ए से लेके बी के बीच, ठीक। तो यहाँ पे आपसे पूछ क्या सकता है, मान लो ए बी के लिए आपसे पूछेगा डिस्टेंस एंड displacement, यही पूछ सकता है, इससे ज़्यादा सवाल बने ही नहीं आज तक। या तो डिस्टेंस पूछेगा या तो displacement पूछेगा, ठीक, दो चीज़ पूछेगा। अब जरा सा आ जाओ इसी पर बेस्ड, दुनिया का कोई ऐसा कर्व हो जो कि किस फॉर्म में हो, मतलब वो कैसा भी कर्व हो उसमें डिस्टेंस कैसे निकालते हैं उसका कंसेप्ट समझ लो। कभी भी कोई भी कर्व आप देखोगे, इस कॉन्सेप्ट को हमेशा के लिए रिमेंबर कर लेना। आप दो साइड को ध्यान देना, कैसा भी कर्व है उसके टू साइड्स आपको गिवन हो, टू साइड्स, देखो ये one side and one side, ये टू साइड्स are given, ये आपको गिवन हो पहली चीज। और दूसरी बात, बीच का एंगल, मतलब angle between two sides, angle between two sides, here theta, अगर थीटा गिवन है और दोनों साइड का लेंथ गिवन है या फिर वो दोनों साइड्स आपको गिवन है, तो ऑलवेज एंड ऑलवेज ऐसे किसी बॉडी के लिए, ऐसे किसी बॉडी के motion के लिए जो आपको कॉन्सेप्ट लगाना है, theta is equal to arc upon radius, या फिर इसी को आप ऐसा समझ सकते हैं theta is equal to distance upon sides. मतलब ये मेरा कहने का बस मेन पर्पस क्या है कि ये जो आप बचपन में फॉर्मूला पढ़ते आए हैं ना, theta is equal to arc upon radius, ये कुछ डिफरेंट नहीं होता है। यही आर्क, ये आर्क आप किसको कहते हैं, this is arc, इसी को हम आर्क पढ़े हैं ना। और ये किसी भी कर्व के लिए फाइंड आउट होता है, ये किसी भी कर्व के लिए लगा सकते हैं। तो ये आर्क ही तो आपकी डिस्टेंस है, यही आर्क ही तो आपका डिस्टेंस है जो बॉडी चल रही है, जिस रियल पाथ पे बॉडी चल रही है ये वही आर्क तो है। तो सेम चीज़ अगर आपको दोनों साइड की लेंथ गिवन है, समझ लो ऐसे दो साइड का लेंथ गिवन है और बीच का एंगल गिवन है, तो ऑलवेज लगाओगे क्या, हमें डिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो एंगल पता है, साइड्स पता है, रख के निकाल सकते हैं। और यहाँ पे एक बात रिमेंबर रखना, थीटा जब भी प्लेस करो, थीटा को जब भी प्लेस करो always place in radian. Radian बोले तो पाई के टर्म में, मतलब इस थीटा को जब भी रखना इन टर्म्स ऑफ पाई रखना, इन टर्म्स ऑफ पाई मतलब रेडियन में रखना। अब जरा सा इसी कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं, बस ये छोटा सा फॉर्मूला नोट कर लेना, किसी भी कर्व के लिए लगा सकते हो, नो मैटर वो सर्कल है, नो मैटर कैसा कर्व है, जैसा भी कर्व हो, कर्व के लिए बस एक ही फॉर्मूला आज तक बना है, ठीक है। तो अब देखो ये हमारा क्वेश्चन था, बॉडी को ध्यान से देखो, ए से बी पर गई ना, तो मैंने क्या बताया है, यहाँ पर आपको साइड्स गिवन है, are and are, side आपको गिवन है, बीच का एंगल गिवन है। तो बीच का एंगल क्या है, 90 डिग्री है, बीच का एंगल 90 डिग्री है। इसको कन्वर्ट कर दो इन टर्म्स ऑफ रेडियन, तो कैसे कन्वर्ट करते हैं, इसे हम पढ़ते हैं पाई बाई 2। 90 डिग्री को रेडियन के टर्म में पढ़ते हैं पाई बाई 2, ठीक है। ये बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला, हमने इसको रेडियन में कन्वर्ट कर दिया, मतलब कि हम इसे क्या करेंगे, रेडियन के टर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इसके बाद हम बिल्कुल जनरल फॉर्मूला लगाएंगे। ये आर्क है ना, यही तो इसका रियल लेंथ है। तो थीटा बराबर हमने क्या स्टडी किया है, थीटा बराबर हमने स्टडी किया है arc upon radius. Theta is equal to arc upon radius. और हमें आर्क ही फाइंड आउट करना है ना, आर्क ही हमारी क्या है, ये जो आर्क है यही आपकी डिस्टेंस है, क्योंकि रियल बॉडी उसी पर चल रही है। तो थीटा क्या है, पाई बाई 2, मैंने पाई बाई 2 को पुटअप कर दिया in terms of radian, is equal to arc हमें फाइंड आउट करना है, आर्क हमें नहीं पता है, आर्क फाइंड आउट करना है, रेडियस कितना है, आर गिवन है। तो यहाँ से आर्क की वैल्यू क्या हो जाएगी, pi r and divide by 2, pi r divide by 2 is equal to arc, और यही है आपका बॉडी का डिस्टेंस। मतलब कि जब भी बॉडी 90 डिग्री पर मूव करती है, जब भी बॉडी 90 डिग्री पर मूव करती है, ऑलवेज एंड ऑलवेज जो उसका डिस्टेंस होगा पाई आर बाई 2 होता है, ठीक है, क्लियर। अब जरा इसी पर displacement के बारे में स्टडी कर लेते हैं। एक पर्टिकुलर केस बताने वाला हूँ, केस मतलब एकदम सिंपल सा फॉर्मूला। कभी भी बॉडी का displacement निकालना हो इन सर्कल, कभी भी बॉडी का displacement निकालना हो इन सर्कल, तो एक फॉर्मूला रिमेंबर रख लो, 2r sine theta by 2, 2r sine theta by 2, 2r sine theta by 2। ये सर्कल पर मूव करते हुए किसी भी दो पॉइंट के बीच का displacement है। बॉडी कहाँ से कहाँ गई है नो मैटर, इन सर्कल अगर बॉडी का आपको displacement निकालना है तो ये फॉर्मूला याद रख लेना, ठीक है ना। बस इसको सिंपली बिल्कुल अप्लाई करना है। 2r sine theta by 2, value चलो पुट करते हैं, 2 अपने जगह है, r की वैल्यू क्या है, ये साइड्स का लेंथ है, तो यहाँ पर भी r है, वही r आपका सर्कल के केस में जो त्रिज्या होती है, जो रेडियस होती है, वही r है, तो यहाँ पे r आपका गिवन भी है। Sine theta by 2, sine को साइन लिखे रहने दो, थीटा की वैल्यू क्या है 90 डिग्री, तो 90 एंड डिवाइड बाई 2। यहाँ पे जो थीटा की वैल्यू रखोगे, यहाँ पे आपको इन एंगल रखना है, इन डिग्री रखना है, तो 90/2, this is sine 45, 2r sine 45 degree, और 45 की डिग्री की वैल्यू क्या होती है 1/√2, 2 into r into sine 45 1/√2, और यहाँ से ये √2 इसको कट करेगा तो ये क्या होगा, दो बार √2 होगा, तो एक √2 से एक √2 कैंसिल, आंसर क्या हो जाएगा आपका √2r, यही आपका आंसर हो जाएगा displacement. मतलब इस बॉडी के लिए जो displacement होगा वो क्या हो जाएगा √2r। और displacement होता क्या है, shortest distance between two point, A और बी को आप ज्वाइन कर दो, मैंने यही सिखाया था, ए और बी को मैंने ज्वाइन कर दिया, यही आपका displacement है, ए बी का displacement √2r है, ठीक है। और इसी को आप बचपन में क्या सीखे हो, परपेंडिकुलर हाइपो एंड बेस का फॉर्मूला लगाते हो ना, तो वही फॉर्मूला जो आप लगाते हो r square plus r square बराबर √2r, same चीज़ है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ वो केस तब लगता है जब आप 90 डिग्री वाला ट्रायंगल पढ़ते हो। लेकिन ये फॉर्मूला आपका सर्कल पर बेस्ड कैसा भी motion हो, सर्कल पर बेस्ड कैसा भी motion हो, उसके लिए displacement का यही फॉर्मूला एकदम रट लो, रिमेंबर कर लो, भूलना गलती से भी मत, ठीक है। चलो इस पर एक सवाल और समझ लेते हैं इसी पर बेस्ड। अब एक सवाल और सर्कल पर, क्योंकि ये सर्कल पर ही सबसे अच्छे टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए सर्कल पर प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। वन लाइन का एक प्रैक्टिस मैंने करवा दिया, बहुत सफिशिएंट है उतना। अब कोई बॉडी है, फिर से ध्यान से देखो, ये कोई बॉडी है, मान लो सर्कल पर मूव कर रही है और इसके बीच का एंगल है 120 डिग्री, 120 डिग्री। बिल्कुल अननोन क्वेश्चन है जिससे आपको समझ में आए, बिल्कुल क्लियर, ठीक है। Here is r and here is r, ठीक है। ये आपकी रेडियस, सर्कल में क्या गिवन होता है, रेडियस ना, तो ये सेम चीज़ वही आपका रेडियस गिवन है। और मैंने क्या बोला है, कोई भी बॉडी का टू साइड गिवन है, देखो एक साइड एंड दो साइड, टू साइड्स गिवन है, बिल्कुल क्लियर समझ लो, और बीच का एंगल भी गिवन है। अब यार अगर ये चीज़ आपको बस जहन में दिखाई दे दे, कैसा भी कर्व हो, दो साइड गिवन हो, बीच का एंगल गिवन हो, तो सीधा फॉर्मूला कौन सा लगाओगे, theta is equal to arc upon radius, arc upon radius. और इसी को मैंने और क्या तरीका बताया था, आर्क ही आपका डिस्टेंस होता है और रेडियस ही आपकी क्या होती है, साइड्स होती है, वो साइड्स आपका ये है। अब यहाँ पे समझ लो साइड का डिस्टेंस क्या है, आर गिवन है यहाँ पे पहले से ही सवालों में, तो बस इसी फॉर्मूले के सहायता से अब हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर सवालों में कैसे गिवन होगा, ये पॉइंट ए है एंड ये है पॉइंट बी। बॉडी कैसा मूव कर रही है, बॉडी मूव की ए से बी के तरफ, तो इसका डिस्टेंस निकालिए, इसी का displacement भी निकालिए। तो चलो डिस्टेंस निकालते हैं, ए बी का डिस्टेंस, और डिस्टेंस के लिए मैंने बिल्कुल बेहतरीन फार्मूला बता दिया है, theta is equal to arc upon radius. और यहाँ पे हम क्या रखते हैं, थीटा को रखते हैं इन टर्म्स ऑफ पाई, तो 120 डिग्री को हम क्या रखते हैं, 3 पाई बाई 2 रखते हैं, 3 पाई बाई सॉरी यहाँ पर हम रखेंगे 2 पाई बाई 3। या फिर ऐसा करते हैं, सुनिए मेरी बात, हम क्या करते हैं आपको एकदम एक बेसिक फॉर्मूला ही सिखा दे रहे हैं जिससे जो बार बार कन्वर्जन आप जो भूलते हो रिमेंबर रहेगा। हमेशा के लिए याद रखो, जो पाई होता है, ये पाई आपका होता है रेडियन में, ठीक। ये पाई आपका ऑलवेज बराबर होता है 180 डिग्री के। ये तो आप पढ़े हो ना, पाई को हम कहते हैं रेडियन और 180 डिग्री को कहते हैं ये डिग्री। आप समझे होगे ना, 180 डिग्री को ऑलवेज हम पुट कर सकते हैं पाई में। अब जरा ध्यान से समझो, जब पाई बराबर 180 डिग्री है तो हम इसको क्यों ना ऐसे स्टडी कर लें, 1 degree is equal to pi and divide by 180। Simple सा लॉजिक। अब हम क्या करेंगे, ये फॉर्मूला आप रिमेंबर रखो, वहाँ पर भी मैंने पीछे जो फॉर्मूला पढ़ाया था वहाँ पे भी आप पुट करके जो मैंने डायरेक्टली लिख दिया था 90 को पाई बाई 2, वही सेम फॉर्मूला आप यहाँ पे रख के पुटअप कर सकते हो। अब हम चलिए आइए इसको सॉल्व करते हैं। 1 डिग्री के लिए होता है पाई बाई 80, तो 120 डिग्री के लिए क्या होगा, 120 degree into pi by 180। Simple सा लॉजिक बिल्कुल। अगर 1 डिग्री बराबर पाई बाई 80 तो 120 डिग्री बराबर 120 इंटू पाई बाई 80। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, 6 से कटेगा, 6 से कटेगा 2 0 20 एंड 6 से कटेगा 3 0, 0 से 0 गया 2 पाई बाई 3। तो यहाँ से जो value I in terms of radian 2 pi by 3। Clear? किसी को कोई कंफ्यूजन है? ये भी फॉर्मूला रिमेंबर रखना, पाई से एंगल में कैसे कन्वर्ट करें, एंगल से पाई में कैसे कन्वर्ट करें, और जैसा आपसे क्वेश्चन पूछे वैसे इस लॉजिक को बस याद रखना, सिर्फ इस लॉजिक को याद रखना। पाई बराबर होता है 180 डिग्री, अगर वो डिग्री में पूछे तो ये फॉर्मूला, और पाई में पूछे तो 1 pi is equal to 180 upon pi. Simple सा बात बिल्कुल, ठीक। तो यहाँ से मैंने क्या किया, एंगल को कन्वर्ट कर दिया in terms of radian. 120 degree बराबर होता है 2 पाई बाई 3, ये हो गया रेडियन के टर्म में। जहाँ भी पाई दिख जाए समझ जाना वो रेडियन हो गया। अब ज़रा सा आंसर पे आते हैं, ये 2 पाई बाई 3 लिखे रहने दो, ठीक। अब यहाँ पे हम वैल्यू पुट करते हैं, थीटा क्या है हमारा 2 pi by 3 is equal to arc ही तो हमें फाइंड आउट करना है, क्योंकि आर्क ही तो बॉडी का रियल पाथ है, ये आर्क ही तो बॉडी का रियल पाथ है, एंड अपॉन रेडियस, ये रेडियस आपका आर है, एंगल मल्टीप्लाई कर दो 2 pi into r divide by 3 is equal to arc. This is distance, this is distance. 2 pi r by 3, 2 pi r by 3, this is distance. Clear? अब जरा आ जाओ displacement पर।
displacement कैसे फाइंड आउट करेंगे? बस आंख बंद करो, दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दो, दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर दो, यही आपका होता है displacement. और कैसे निकालेंगे? सर्कल पर मूव करते हुए किसी भी बॉडी का एक ही फॉर्मूला है, 2r sin theta by 2, 2r sin theta by 2। Body अगर सर्कल पर मूव कर रही है, कैसा भी मूव करे, no matter, 2r sin theta by 2, this is always given displacement. Value को पुट कर दो, 2 into r into sine theta की वैल्यू 120 डिग्री, क्योंकि यहाँ पर एंगल में रखना है, डिवाइड बाई 2, 2 से इसको कैंसिल आउट कर दो, 60 डिग्री, यहाँ पे साइन 60 बचा, 2 इंटू are sine 60 की वैल्यू √3 बाई 2, साइन 60 की वैल्यू √3 बाई 2, 2 से 2 कैंसिल और आंसर हो गया r under root 3, r under root 3। ये दो क्वेश्चन बहुत ही सफिशियंट है, कभी भी अप्लाई करना, कहीं भी अप्लाई करना। डिस्टेंस पूछे आर्क अपॉन रेडियस, displacement पूछे 2r sine theta by 2। Circle के लिए इस पर बेस्ड सवाल ऐसे ही आते हैं और इससे ज़्यादा, इससे डिफरेंट सवाल आज तक कभी बने ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये इतने टाइप के आपके सवाल इस पर बन सकते थे। और एक आपको ऐसे बिल्कुल हंसता खेलता एक लॉजिक आपको सिखा देता हूँ, एक फॉर्मूला सिखा देता हूँ। जब आप सवाल को कभी स्टडी करो, बड़े ध्यान से समझना, कॉन्सेप्ट बहुत ही हल्का है लेकिन बहुत भारी भी है खुद में, बस ध्यान से सुनना। बहुत लोग करते क्या हैं कि सवाल को स्टडी करते हैं और समझ नहीं पाते हैं कि कैसे डिस्टेंस निकाले, कैसे displacement निकाले। एक कीवर्ड को रिमेंबर रखना, सवाल को आप स्टडी करो, अगर उसमें कभी भी एक्सीलरेशन का जिक्र नहीं किया है, त्वरण का जिक्र नहीं किया है, एक्सीलरेशन, ध्यान से सुनना, एक्सीलरेशन, अगर बॉडी ने एक्सीलरेशन का जिक्र किया ही नहीं है तो ऑलवेज एंड ऑलवेज अपने आंख को बंद करके केवल एक फॉर्मूला लगाना, speed is equal to distance upon time, speed is equal to distance upon time. इसको बचपन में आप पढ़े होगे, चाल बराबर दूरी बटे समय, बचपन में पढ़े हो ना, चाल बराबर दूरी बटे समय, ये वही फॉर्मूला है। और ऑलवेज एंड ऑलवेज डिस्टेंस यहाँ से निकालना और displacement भी यहीं से निकालना, बस ध्यान से समझ लो। जो चाल बराबर दूरी बटे समय का फॉर्मूला पढ़े हो, speed is equal to distance upon time, physics का एक ऐसा रूल कहता है कि जब बॉडी एक्सीलरेटेड motion हो ही ना, तो सिर्फ एक रूल बचता है पूरे physics को अप्लाई करने का, वो है यही formula, speed is equal to distance upon time. सिर्फ ये एकमात्र ऐसा फार्मूला बचता है जहां पर सब कुछ फेल कर जाते हैं, जहां पे सब कुछ लॉ फेल कर जाए, वहां पर ये लॉ कभी फेल नहीं करता है। तो अगर ये तीसरे टाइप का एक अगर हार्ड क्वेश्चन बन सकता है तो उसको आप इस तरीके से सॉल्व करना, टाइम को रख दो और आपको स्पीड रख दो, आंसर आपका डिस्टेंस ऑलरेडी आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इस पर एकदम बच्चा सा सवाल, बच्चा मतलब एकदम छोटा सा सवाल कभी कभी इस पे बनते हैं। बस लॉजिक इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब आप हर तरफ से फेल हो जाओ तो ये भी फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। ये बिल्कुल ब्रह्मास्त्र है, बिल्कुल ऐसा कि ये कभी टूटेगा ही नहीं, ये अटूट फार्मूला है। अगर एक्सीलरेशन नहीं गिवन है, एक्सीलरेशन की बात ही नहीं किया है और तब आपसे डिस्टेंस या displacement पूछे तो एक formula speed is equal to distance upon time, और इसी को हम लोग इन जनरल कहते हैं S बराबर VT formula, S is equal to VT formula. यहाँ पे velocity रखो, यहाँ पे टाइम रखो, दूरी पा जाओ। यहाँ पे velocity रखो, टाइम रखो और दूरी पा जाओ। बस यही हमारा सिंपल सा लास्ट फार्मूला था, ठीक है। इसके बाद अब हम स्टडी करेंगे, इसके बाद अब स्टडी करेंगे हम एक्सीलरेशन पर and average velocity and average speed पर, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर आप सभी के साथ और फिर एकदम धमाकेदार फिर क्या स्टडी करेंगे। अब कंटिन्यू हमें स्टडी करते जाना है, ग्राफिकल पढ़ना है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन पढ़ना है, ग्राफिकल विधि से हमें क्या पढ़ना है, डेरिवेशन पढ़ना है, motion के 3 इक्वेशन का डेरिवेशन, सब कुछ आपको ग्राफिकल वे से पढ़ना है और लॉजिकली भी पढ़ना है, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर। All of you, thank you, good night and take care. सभी लोग खुश रहिए, मस्त रहिए और एकदम हंसते खेलते रहिए। Thank you.